आइए बच्चों, अब हम भाग पे एक और सवाल हल करने की कोशिश करते हैं और ये है हमारा उदाहरण क्रमांक चौंतीस। यहाँ हमें दिया हुआ है कि x की घात तीन धन दो एक्स धन बारह ये भाज्य है और इस पूरे भाज्य में, इस पूरी संख्या में हमें x धन दो से भाग देना है। ये हमारा भाजक है। तो इसे हम फिर से लिखें एक बार भाज्य के रूप में, और आपने पिछले वाले उदाहरण में देखा था कि हम इस तरह से लिखते हैं। यहाँ जो संख्या लिखी हुई है उसे हम लिखें यहाँ पर x की घात तीन धन, अब आप देख रहे हैं कि x की घात तीन के बाद x की घात एक का पद है, तो हमें पूरी श्रृंखला लिखनी पड़ेगी, x की घात दो वाला पद भी लिखना पड़ेगा। और चूंकि यहाँ पर x की घात दो का पद नहीं है इसलिए हम गुणांक शून्य करके लिखेंगे x की घात दो या x का वर्ग धन, अब जो पद हमारे सामने है उसे हम लिखें दो एक्स धन बारह। ये पूरी की पूरी संख्या हमारी भाज्य है और हमारा भाजक है x धन दो। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि x धन दो यदि भाजक है तो इसका विचलन इस पद से हमें पता चलता है। तो हम लिख लें कि इस भाजक का जो विचलन है वो धन दो है और इसका परावर्त, इसका परावर्त्य ऋण दो है और यही ऋण दो हमारा संशोधित भाजक है। संशोधित भाजक यही ऋण दो है हमारा। तो हम यहाँ ऋण दो से भाग करना शुरू करेंगे और जैसा कि आपने पिछली बार किया था कि हमारे सामने जितने पद हैं उन सभी पदों के गुणांक को हम यहाँ लिख लेंगे नीचे। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कोई संख्या नहीं लिखी हुई है, यानी यहाँ पर धन एक है, यहाँ पर x वर्ग का गुणांक शून्य है तो हम लिखें यहाँ धन शून्य। यहाँ पर जो हमारा गुणांक है वो धन दो के रूप में है और अंत में बारह है। तो पिछली बार भी हमने किया था ये चूंकि भाजक में हमारे पास केवल एक ही संख्या है इसलिए इस आखिरी वाली संख्या को हम शेषफल वाले कॉलम में लिखेंगे और इस तरह से उसे हम एक सीमा रेखा यहाँ पर खींच देते हैं। और अब की बार देखिए कि जो पहला पद होता है वो हमें यहाँ पर जो गुणांक मिलता है वही हमारे भागफल का पहला पद होता है। तो इसे हम जैसा है वैसी के वैसे लिख लें। ये हमारे भागफल का पहला हिस्सा है धन एक। आगे बढ़ने के लिए इसी संख्या को जो हमारे पहले परिणाम के रूप में प्राप्त हुआ है इसका हम भाजक के साथ गुणा करते हैं और जो परिणाम मिलता है उसे हम दूसरे वाले कॉलम में लिखते हैं। तो आप धन एक का ऋण दो से गुणा करेंगे तो आपको ऋण दो मिलेगा। आप ऋण दो के यहाँ लिखिए और जो परिणाम यहाँ ऊपर पहले से आपके पास था उसके साथ इसको शामिल करिए तो आपको ऋण दो और धन शून्य का मान मिलेगा ऋण दो के बराबर। और ये ऋण दो जो है वो हमारे भागफल का दूसरा हिस्सा है और इसी का उपयोग हम आगे बढ़ने के लिए करेंगे। इस ऋण दो का उपयोग हम इस ऋण दो के साथ गुणा करने में करेंगे, हमें धन चार मिलेगा, उस धन चार को हम यहाँ लिखेंगे।
देखिए, आपको केवल एक ही चीज़ ध्यान रखनी कि जो परिणाम आपको मिल रहा है उसका आप भाजक के साथ गुणा कर रहे हैं और जो रिजल्ट मिल रहा है, परिणाम मिल रहा है, उसको आगे बढ़ाते जा रहे हैं और हर बार यही काम कर रहे हैं आप। तो हमें धन चार मिला, इस धन दो के साथ उसे मिलाएं तो हमें धन छः प्राप्त होगा। ये हमारा तीसरा पद है भागफल का। फिर आगे बढ़ने के लिए हम धन छः का गुणा इस ऋण दो के साथ करें तो हमें ऋण बारह मिलेगा, जो इस धन बारह के साथ मिलकर शून्य होगा। आप चाहें तो यहाँ पर एक धन बारह और लिख भी सकते हैं। तो ये धन बारह ऋण बारह मिलकर शून्य हुआ। ये शून्य जो है मिल रहा है वो शेष फल को प्रदर्शित कर रहा है। और यहाँ जो आपको संख्याएं मिली हैं जिसमें चर राशि नहीं लिखी हुई है, वहाँ हमें चर राशि को एक घात कम करके लिखना होगा। यहाँ पर पहली जो संख्या थी वो एक्स की घात तीन थी, यहाँ भाजक में भी एक्स की घात एक है। इन दोनों के आधार पर आप देख सकते हैं कि जो पहला पद होगा इससे एक घात कम होगा, तो वो हम यहाँ पर लिखेंगे तो हमको मिलेगा धन एक एक्स का वर्ग ऋण दो एक्स धन छः। आप देख रहे हैं यहाँ पर घात दो, यहाँ एक और यहाँ एक्स की घात शून्य है। तो ये भागफल है हमारा। आप चाहें तो इस एक को या धन चिन्ह को हटा सकते हैं, पहली बार लिखा है सामने में इसलिए। तो आपको मिलेगा एक्स वर्ग ऋण दो एक्स धन छः, ये आपका भागफल है और शून्य जो बचा है वो आपका शेषफल है। तो ये आपका परिणाम है बच्चों। इसकी कोशिश आप फिर से एक बार आप खुद से करें और फिर देखें आप किस तरह से इसे हल कर पाते हैं। जहां दिक्कत हो आप वीडियो को दोबारा से भी देख सकते हैं।